मैं आज बना रही हूँ फ्रेंच टोस्ट और यहाँ पर मैंने सारा सामान निकाल के रखा है पहले ही और अब बनाना शुरू करते हैं अच्छा सबसे पहले अंडे फोड लेते हैं और यह लास्ट चलो जी यह हो गया अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी काली मेर्च और थोड़ा सा नमक थोड़ा सा नमक और अब इसे फेंटेंगे अच्छे से अब इसमें डालेंगे थोड़ा दूध और फिर से फेंटेंगे थोड़ी देर अब यह हो गया गैस वन कर देते हैं और इसमें लगाएंगे रिफाइंड ओईल बस् गरम हो गया अब लेंगे यहां से ब्रेड और इसे जब डिप करेंगे और इसे यहां अब एक और ले लेते हैं डिप करना है और इसमें एक और भी आ जाएगा एक और डाल देते हैं अब थोड़ी आंच सिंपे कर देते हैं इसे पलट देते हैं ऐसे और यह भी और यह भी और यह भी और यह भी अब यह हो गया थोड़ा अच्छे से पका लेते हैं एक और बार इसे पलट देते हैं जब तक अच्छे से ना पक जाए हां देखने में तो अच्छा लग रहा है यह इसे थोड़ा थोड़ा साइड से पका लेते हूं कच्छा ना रह जाए अंड़ा बस हो गया यह निकाल देते हैं हम इसमें यह बन गया अब खाके देखते हैं सॉस के साथ तेस्टी है एशाने आप खाओगे कर देखते हैं